इसकी वैल्यू है एक लाख पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास। तो दोस्तों यहाँ पे फटाफट से मार्केट का कुछ अपडेट लेते हैं कि मार्केट अब यहाँ से किस और यहाँ पे मूव कर सकता है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस टाइम जो bitcoin की प्राइस चल रही है फोर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास यहाँ पे रन करिए। और इसके बाद में हम इस सिनेरियो को डिस्कस करेंगे कि 2013 में जो सीन बना था, इस टाइप का जो सिनेरियो बना था, वो मे बी 2021 में भी बन सकता है। लेकिन मैं ये बोलना चाहूँगा कि हिस्ट्री बार बार रिपीट नहीं होती, लेकिन मे बी बन सकता है। सो उसको भी यहाँ पे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और काफ़ी लोगों के मन में बहुत सारे ये क्वेश्चन है कि यहाँ से जो bear market तो नहीं आ जाएगा, वापस हमें जो bitcoin है वो थर्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास तो नहीं दिखने वाला है। सो इन क्वेश्चंस के भी मैं आपको आंसर देने का इसमें ट्राई करूंगा। और बोलना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल के न्यू व्यूवर्स हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हमारी वीडियो पाँच दिन से नहीं है, उसका रीजन कुछ फैमिली इशू है, उसकी वजह से नहीं आ पाई है। और बोलना चाहूँगा, हमारा एक telegram channel है, telegram channel पे वीडियो से रिलेटेड जितना भी जो अपडेट होगा वो आपको हमारे telegram channel पे मिलता रहेगा। सो उसको भी ज्वाइन करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में। तो अब यहाँ से अपडेट लेना शुरू करते हैं क्रिप्टो मार्केट का। तो अभी यहाँ पे करंट सिनेरियो की बात करें तो bitcoin की प्राइस चल रही है 44,500 के आसपास यहाँ पे bitcoin की प्राइस रन कर रही है। और जो ये ग्रीन लाइन है ये अच्छा खासा यहाँ पे, यहाँ पे सपोर्ट का रोल यहाँ पे कर रही है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ से ये फॉलिंग वेज चैनल बना और यहाँ से ये ब्रेक हुआ और ये लिक्विडेशंस कराई गई। आप सभी लोगों को ये पता होगा कि ये यहाँ पे फोर एक्स थ्री एक्स वाले भी यहाँ पे फ्यूचर ट्रेड वाले भी यहाँ पे लिक्विडेट हुए हैं। और ये होने के बाद अभी इस करंट सिनेरियो के ऊपर आते हैं तो अभी यहाँ पे ये जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का यहाँ पे काम कर रहा है, मे बी अगर इस सपोर्ट की बात करता हूँ तो 44,700 के आसपास से लगाकर 44,000 के आसपास ये सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर इस सपोर्ट को यहाँ पे ब्रेक करता है तो हमें bitcoin की प्राइस यहाँ पे देखने को मिलने वाली है 42,000 डॉलर से लगाकर यहाँ पे 41,000 डॉलर के बीच में हमें देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे हमें एक क्रॉस भी देखने को मिल रहा है, ये क्रॉस इन कैंडल्स के ऊपर बना हुआ है, ये बना हुआ है 200 मूविंग एवरेज और 50 मूविंग एवरेज का 4 आवर की कैंडल्स में बता रहा हूँ। ये क्रॉस यहाँ पे ऊपर बना हुआ है और ये कैंडल्स के अगर नीचे बनता तो हमें एक अच्छा साइन होता, लेकिन ये ऊपर बना हुआ है, इसका रीजन है यहाँ से फॉल होगा ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर डे की कैंडल्स में देखते हैं तो काफी लोगों के मन में ये क्वेश्चन था कि यहाँ पे एक गोल्डन क्रॉस होने वाला था, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, ये क्रॉस अगर ये अगर नीचे हमें देखने को मिलता तो इस मार्केट के लिए अच्छा होता। अगर ये यहाँ पे इस रेंज के अंदर देखने को मिल रहा है, इसका सीधा सीधा मतलब है कि ये गोल्डन क्रॉस नहीं है।
तो इसके बाद कब क्या सीन हो सकता है इसके ऊपर देखते हैं कि ये यहाँ से अगर ब्रेक करता है इस रेंज को 44,000 डॉलर की यहाँ पर रेंज को ब्रेक करता है तो मे बी हमें इस टाइप का सीन यहाँ पे देखने को मिल सकता है कुछ इस टाइप का। अगर इस रेंज के अगर यहाँ पे होल्ड करके ये इस रेंज तक जाता है तो हम यहाँ पे वापस अच्छा खासा यहाँ पे ऊपर का ट्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा ये सीन हो सकता है कि यहाँ पे आकर ये अपनी होल्डिंग करे थोड़े दिन के लिए, साइड वे के और रन करे, फिर यहाँ से स्पाइक लेकर ऊपर की ओर यहाँ पे ये हमें दिखे, तो ये सीन भी यहाँ पे हो सकता है। काफ़ी लोग अगर ये सोचते हैं कि bitcoin वापस हमें थर्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास की प्राइस में हमें दिखने वाला है, तो ऐसा नहीं होने वाला है। और काफ़ी लोगों के मन में ये भी क्वेश्चन है कि यहाँ से वापस bear market आ जाएगा, तो हम कुछ पिछले सिनेरियो को यहाँ पे डिस्कस करते हैं 2013 वाला। मे बी ये यहाँ पे 2021 में अप्लाई नहीं हो सकता, लेकिन इस टाइप का सीन भी यहाँ पे हो सकता है, सो डिस्कस हम इस पे करते हैं। तो मैंने ये चार्ट ओपन कर लिया। ये चार्ट 2011 से लगाकर 2021 का पूरा का पूरा यहाँ पर चार्ट है। और जहाँ पे 2011 में जो bitcoin की प्राइस थी, एक bitcoin मिल रहा था सिर्फ एक डॉलर के आसपास यहाँ पे मिल रहा था, लगभग एक डॉलर से भी कम में हमें यहाँ पे एक bitcoin देखने को मिल रहा था। और आज की प्राइस की बात करें तो लगभग फोर्टी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास प्रेजेंट सिनेरियो में बताऊँ तो। तो इसके हिसाब से आप पता लगा सकते हो कि एज ए लॉन्ग टर्म में इसने कितना प्रॉफिट दिया है। एक डॉलर से लगाकर पैंतालीस हज़ार डॉलर तक गया है। और इसका ऑल टाइम हाई अगर हम इस जिस टाइम video बना रहे हैं इस टाइम सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास इसका ऑल टाइम हाई है। तो करेंटली हम इस सिनेरियो पे बात करने वाले थे 2013, 14 और 15 का, और फिर हम 2021 के सिनेरियो पे आएंगे। तो मैं एक बार इसको जूम कर देता हूँ जिसके कारण आपको पूरा ईजिली यहाँ पे ये दिखने वाला है, ठीक है। तो मैंने इसको जूम कर दिया है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ इस टाइप का सीन भी हमें यहाँ पे प्रेजेंट में यहाँ पे देखने को मिल रहा है प्रेजेंट क्रिप्टो सिनेरियो में। तो जिस टाइम bitcoin की प्राइस यहाँ पे चल रही थी लगभग सोलह डॉलर के आसपास हम मान सकते हैं, और उसके बाद से इसने यहाँ पे अच्छा खासा एक टॉप बनाया, ठीक है। सेम इसी टाइप का टॉप हमें अब लगा है सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास लग रहा है, जहाँ पे इसका टॉप था कितना, टू हंड्रेड के आसपास इसका टॉप था। फिर इसने यहाँ पे फॉल लिया, यहाँ से नीचे आता हुआ ये जो आ चुका था लगभग अपने टॉप से लगाकर फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पे गिर चुका था, एटी थ्री डॉलर के आसपास आ चुका था टू हंड्रेड से लगाकर। फिर उसके बाद वापस यहाँ रिकवरी करना शुरू किया, ठीक है। यहाँ से अगर इस लाइन के अंदर घुसता तो इसका मतलब हो जाता है ये bear market शुरू हो जाता है, लेकिन फर्स्ट टॉप, फिर उसके बाद यहाँ पर अच्छा खासा फॉल हुआ, उसके बाद वापस इसने इस लाइन को टच किया जो कि लगभग एक हज़ार डॉलर के आसपास इसकी ये लाइन यहाँ पे दिख रही है। बीस यहाँ पे देख सकते हैं बीस डॉलर से कितना गया, एक हज़ार डॉलर के आसपास यहाँ पे गया दो हज़ार और चौदह के बीच में।
फिर यहाँ से शुरू होता है bear market, क्यों यहाँ से ये नीचे जाना शुरू हो गया, फिर ये इस ग्रीन लाइन के नीचे घुसते ही यहाँ से bear market शुरू हो चुका था। और bitcoin का अगर ये यहाँ पे गैप देखा जाए कि ये जो टॉप हुआ था वो लगभग 2014 के आसपास हुआ था और इसके बीच में जो जितने भी जो ईयर है हम इसको काउंट करते हैं 2015, 16, 17, ये 17 और उसके बाद वापस एक टॉप लगाया था, ठीक है। अब सेम इसी टाइम से यहाँ से तीन साल को यहाँ पर गैप देखते हैं 19, 20 और 21, तो सेम यहाँ पर जो टॉप बन के आता है वो 2022 के आसपास यहाँ पे आता है पिछले सिनेरियो के हिसाब से। तो मैंने चार्ट को यहाँ पर जूम कर दिया, 2021 का चार्ट जो इस टाइम हम यहाँ पर रन कर रहे हैं। और आप सभी लोगों को बता देता हूँ कि सितंबर का जो महीना होता है वो काफ़ी बेरिश ही होता है, इसमें हमेशा ज़्यादातर लाल लाल ही हमें देखने को मिलता है, ज़्यादा हरियाली यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलती। और ये जो अब यहाँ पर सिनेरियो देखने को मिल रहा है कि यहाँ से जो bitcoin की प्राइस है जो कि अभी के सिनेरियो में चल रही है 44,400 के आसपास यहाँ bitcoin की प्राइस चल रही है। और अब यहाँ से ये कितना फॉल कर सकता है उसके हिसाब से आपको मैं यहाँ पे बताने का ट्राई करता हूँ। तो एक बार इसको और जूम कर लेते हैं जिसका यहाँ पूरा यहाँ पे क्लियर दिख जाएगा। तो अभी तक bitcoin ने इस लाइन को यहाँ पे टच नहीं किया। सो इसका मेन रीजन ये हो जाता है कि यहाँ से bear market नहीं आएगा, इस लाइन के अंदर नहीं घुसने वाला, जो कि यहाँ से अगर घुसता है तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर के नीचे जाता है तो यहाँ से bear market शुरू होता है। और अभी के सिनेरियो की बात करें तो एज अ लॉन्ग टर्म के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि bitcoin की प्राइस किस रेंज के अंदर हमें देखने को मिल सकती है। तो अभी यहाँ पर जो यहाँ पर चल रहा है लगभग forty four thousand three hundred के आसपास चल रहा है, तो इस रेंज को यहाँ पे एक बार मे बी टच करेगा और इस रेंज तक यहाँ पे एक वीक आ सकती है, ठीक है। टच करने के बाद फिर यहाँ पे जो ये सीन है वो इस टाइप का हमें अप ट्रेड यहाँ पे देखने को मिल सकता है और मे बी पिछले सिनेरियो के हिसाब से इस लाइन को यहाँ पे ये टच कर सकता है। उसके बाद हमें एक bear market दिख सकता है। और इस लाइन की अगर वैल्यू मैं बताऊं तो लगभग अभी आपको जिस टाइम मैं video बना रहा हूँ इसकी वैल्यू है एक लाख पच्चीस हजार डॉलर के आसपास इसकी यहाँ पे वैल्यू है। तो हो सकता है कि हमें इस एरिया में देखने को मिले कि ये थर्टी एट, थर्टी एट के आसपास आने के चांसेस बहुत कम है। फोर्टी टू का एरिया है वो मे बी यहाँ पे दिख सकता है। फिर उसके बाद यहाँ पे अच्छा सा यहाँ पे अपडेट ले सकता है पिछले सिनेरियो के हिसाब से। एज ए लॉन्ग टर्म के लिए वी आर also यहाँ पे बुलिश। मैं अभी ये नहीं मानता कि यहाँ से हमें वापस bear market देखने को मिलेगा, वापस थर्टी थाउजेंड डॉलर देखने को मिलेगा, तो वो यहाँ पे नहीं होने वाला। जब तक इस लाइन को यहाँ पे टच नहीं करता है तब तक हमें वापस एक bear market देखने को नहीं मिलेगा। और जो ये ऑल टाइम हाई बनाया है सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास, तो ये इसका जो फर्स्ट टॉप हो सकता है। इसका जो ऑल टाइम हाई है वो इस लाइन के टच होने पे हमें इसका ऑल टाइम हाई देखेगा। सो, अगर आप हमारे चैनल के न्यू व्यूअर्स हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और video को लाइक करना ना भूले, और भी ऐसी इंफॉर्मेटिव video आती रहेंगी।